नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिरस एक बार स्वागत है और दोस्तों अगर आपके पास Xiaomi का Redmi 6A का डिवाइस है तो दोस्तों फाइनली और Redmi 6A डिवाइस के विजर्स के लिए काफी बड़ी गुड निकल कर आ चुकी है क्योंकि दोस्तों Xiaomi की तरफ से MIUI 11 का लेटेस्ट टेबल अपडेट जिसका वर्जन है 11.01550 का स्टेबल अपडेट आज से अपर अभी अभी रॉलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है और दोस्तों आप में से काफी सेरी लोगों के मुझे गमेट्स आ देते हैं कि Xiaomi की तरफ से Redmi 6A को नेक्स्ट अपडेट कौन सा देखने को मल जागा तो दोस्तों फाइनल अबर देश सकते 11.01550 का स्टेबल अपडेट इंडियन इजर्स की लिए पर रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है तो दोस्तों आज के सेरी में हम बात करने वले इस अपडेट के बार में कौन कोंसे चेनल फीचर्स आपको देखने को मल चुका है और कौन कोंसे फीचर्स इसमें अभी तक बाकी है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों कुछी दिन पहले आपको पता होगा कि Redmi 6 device को एक stable update देखने को मिल चुका था उसके बाद काफी सारी लोगों ने मुझे कमेंट्स करके पूछा था कि Redmi 6A device के अंदर अभी तक latest update देखने को नहीं मिला है तो दोस्तों फाइनली Redmi 6A device के अंदर यापर देख सकते 11.01550 का stable update, global stable update आज से आपर rolling out होना स्टार्ट हो चुका है हाला कि दोस्तों जो अपडेट यापर कुछी selected device को मतलब कि randomly उसको rolling out होना स्टार्ट हो चुका है अगर आपके phones के अंदर अभी तक update देखने को नहीं मिला है अपर पांचे दी या फिर एक हपते का वेट कीजिए आपके यापर फिर से update देखने को मल जागा तो दोस्तों इस Redmi 6A device के बार में मतलब की latest update के बार में हम बात करें तो 407 MB का उसका size है एंड नीची की तरफ से देखने को मल जाता है उसके बात करेंगे नीची का उप्टिमाइजेशन की जुकिया लॉस्क्रीन स्टेटेस बार नोटिफिकेशन सेड में सारी सारी प्रॉब्लिम्स थी आपर फिक्स हो चुका है तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कुछ latest features के बार में तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगे कि digital well-being में आपको जो focus mode का feature मिसिंग था इस update के बाद आपको focus mode का feature देखने को मल चुका है अगर आपके phones के अंदर focus mode शो नहीं हो रहा तो आपको ज़रूर एक बार digital well-being application का update करके रखना है बात करेंगे दोस्तों यह पर wifi calling का अफिसर लोग यह पर question कर रहे थे कि wifi calling का feature से देखने को मिला की नहीं तो इस update के बाद wifi calling का features भी अभी तक देखने को नहीं मिला उसके बाद दोस्तों बात करेंगे about phone section में तो about phone section में देखने सक्सेफिल अप्डेट इस्टाल करने के बाद आपके latest version जो की 11.01550 का stable version देखने को मिल जाएगा और साथ ही दोस्तों बात करेंगे android security patch level के बारे में तो नीची की तरफ से देखने आपको एक एक 2020 मतलब की एक latest android security patch level देखने को मिल जाता है उसके बाद दोस्तों बात करेंगे what's new में आपको क्या क्या चेंज लोग features अशो हो जाता है तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा था का आपको confusion वाला android security patch level मतलब की December का भी and January का भीश हो जाता है उसके बाद दोस्तों नीचे देख से थे lost screen, status bar, notification state वे आपको जो भी problems था bugs थे यो आपर सारी-सारी fix हो चुके है clock में देख से आपको local time का clock का clock का जो bugs या पर fix हो चुके उसको अप्टिमाजेशन देखने को मल चुका है security का अंदर उसके बाद दोस्तों Xiaomi clouds और जो भी आपर non bugs से सारी-सारी fix हो चुके है तो दोस्तों बात करेंगे notification panel में, तो notification panel में focus mode, me remote जैसे कुछ शौटकर्स toggle add किया गया है अगर आपके phones का अंदर शोह नहीं हो रहे तो आपर edit पर click कर देजे, edit पर click करें बाद नीचे की दर्ब से जो shortcut से आपर उपर app add कर सकते है security application का अंदर कुछ ज़्यादा खास है आपर changes देखने को नहीं मिलते, लेकिन जो payment app का जो payment mode utility function उसके आपर optimize किया गा है उसके बादो सब बात करेंगा अल्ट्रा पावर सभी mode features तो अल्ट्रा पावर सभी mode का जो features इस update के बाद भी आपको Redmi 6 से का अंदर देखने को नहीं मिलता तो app drawer features के लिए next update का भी इंतजार करने की ज़रूरत नहीं है बस इसके आपर launcher का update कर लिजे, Redmi 6 से device के अंदर app drawer enable हो जाएगा तो कैसे enable करना है उसके लिए अगर को वीडियो देखना है तो उपर आपर आपर टेम फे उसका भी वीडियो में एड़ कर दूँगा तो दोसो से Redmi 6 से device के अंदर MIUI 11.0.550 का stable update मिलना स्टार हो चुछ चुका है और इस अब इट का पूरा चेंज लोग फेजर से रिवियो के वीडियो बहुत ही जिल्दी में अपनी चैनल पर अप्लोड करने वाल हो तो दोसो आज के सुड़े में बस इतना ही सुड़े को लाइक कीज़े शेर कीज़े अपनी दोसों के साथ तब तक के लिए थेंक यू बबाई टेक केर